आपको पता है, मैं और आप दोनों एक ही साइकिल पे सवारी कर रहे हैं। जी हाँ, आप आगे वाली सीट पे, मैं पीछे वाली पे। बचपन से लेकर जवानी, जवानी से लेकर बुढ़ापा, बुढ़ापे के बाद सीधा मौत। लेकिन उसके बाद साइकिल जाती कहाँ है, कभी सोचा? इस सफ़र की आखिरी मंजिल कौन सी है? जवाब देने के लिए स्वयं यमराज स्क्रीन पर प्रकट होने वाले हैं। बस वो सर पे सींग, हाथ में गदा और नीचे उनका वाहन मोटा तंदुरुस्त भैंसा नहीं बल्कि सूट बूट पहनकर जेंटलमैन बनकर इस बार राक्षस भाई साहब आपका दिल चुराने वाले हैं। चलिए आपको अंतरिक्ष की सैर पर लेकर चलती हूँ, जहाँ पे मौत की आंखों में आंखें डालकर उसके अंदर झांकने का मौका भी मिलेगा। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Diksha, welcome to film review of Cargo. Film के दर्शन आपको netflix पे हो जाएंगे। बस दो घंटे की फुर्सत लेकर निकलिएगा, क्योंकि अंतरिक्ष जाकर वापस धरती पर लौटने में वक्त तो लगता ही है। और हाँ, मम्मी के हाथ का अचार, घर का बना शुद्ध देसी घी, ये सब कुछ लेकर नहीं जाना है, हम छुट्टी मनाने नहीं जा रहे। कहानी की शुरुआत दो हज़ार सत्ताईस में होती है, जहाँ पे मनुष्य और राक्षस एक दूसरे के साथ शांति वाला एग्रीमेंट साइन कर चुके हैं। मतलब आप अपनी दुनिया में खुश रहिए, हम अपनी दुनिया में खुश रहेंगे। कोई भी ताका झांकी नहीं, कोई भी युद्ध नहीं, तुम खुश हम खुश। इंसान वाली दुनिया में मरने के बाद सीधा इंसान की एंट्री राक्षस वाली दुनिया में होती है, जहाँ पे अजीबोगरीब spaceships के अंदर उनकी पुरानी यादों को मिटाकर उनके शरीर से बीमारी, चोट सब खत्म करके उनको दूसरे जन्म में भेजने की तैयारी की जाती है। इस अदला बदली वाले खेल के इंचार्ज हैं Prahastha नाम के राक्षस, जो इतिहास में रावण की सेना के लीडर हुआ करते थे, लेकिन अब बेचारे अंतरिक्ष में बैठकर इंसानों की जिंदगी का लेखा जोखा यानी अकाउंट का हिसाब किताब रखते हैं। कहानी में ट्विस्ट लेकर आती हैं इनकी नई सोच वाली चुलबुली असिस्टेंट युविष्का शेखर, जो Prahastha की पुरानी सोच और अकेलेपन में डूबे रहने का शौक पूरी तरह मिटाने की जीतोड़ कोशिश करती हैं और अपने अंदर मौजूद एक स्पेशल पावर से सबका दिल जीत लेती हैं। आखिर वो कौन सी स्पेशल पावर है जिसने युविष्का को Prahastha का जोड़ीदार बनने का मौका दिला दिया? स्पेसशिप में आने वाले cargo में इंसान का शरीर तो बदल जाता है, लेकिन उसकी यादें क्या वाकई जड़ से मिटाई जा सकती हैं? और सबसे बड़ा सवाल, क्या सच में जिंदगी की गाड़ी का आखिरी स्टेशन सिर्फ मौत है या फिर मंजिल कुछ और ही है जिसको समझने के लिए राक्षस हो या फिर इंसान, दोनों को ही किसी साथी की जरूरत पड़ती है? सारे जवाब मिलेंगे netflix पर। देखो, इंडियन सिनेमा में साईफाई फिल्मों का वैसे भी अकाल पड़ा हुआ है, जो बनती भी है वो किसी भद्दे मजाक से कम नहीं लगती। लेकिन cargo एक इंटेलिजेंट फिल्म है जो एक सीरियस इशू को साइंस का तड़का मार के छुटपुट कॉमेडी के बीच में घुसा के आपके सामने रखती है। जिंदगी मौत का खेल कोई नया नहीं है, हम सब इससे अच्छी खासी जान पहचान रखते हैं और साल में एक दिन ऐसा जरूर आता है जब दिमाग के शैतान दरवाजे से एक सवाल जरूर बाहर झांकता है, मौत के बाद क्या? स्वर्ग, नर्क, अप्सरा, खौलता हुआ तेल, टेढ़े मेढ़े राक्षस, ये सब आपके दिमाग से होकर जरूर गुजरते हैं और एक अनसुलझी पहेली बनकर जिंदगी में शामिल हो जाते हैं। लेकिन cargo की चालाक राइटिंग इस बार इन सभी सवालों के जवाब देने वाली है। वैसे तो फिल्म ज्यादातर वर्चुअल स्पेस यानी ग्रीन स्क्रीन की मदद से शूट की गई है, लेकिन दो घंटे की फिल्म में एक सेकंड भी आपको कुछ भी अटपटा या नकली नहीं लगेगा। साइंस के भारी भरकम शब्द जैसे ग्रेविटी और ऑर्बिट, इन सब का खास तौर पर पूरा ध्यान रखा गया है और हर छोटी से छोटी डिटेल को एकदम परफेक्ट बनाने की कोशिश की गई है।
ताकि कोई भी साइंस का आशिक फिल्म के रियलिस्टिक होने पर उंगली ना उठा पाए। हाँ, लेकिन वो लोग जो तेज रफ्तार से भागने वाली चमकीली फिल्में देखना पसंद करते हैं, जिनमें पाँच मिनट के अंदर हीरो के दस कपड़े और आठ गाड़ियां बदलती हैं, वैसा इस फिल्म में कुछ भी नहीं है। दो राक्षस हैं जिनको आप आसान भाषा में एस्ट्रोनॉट बोल सकते हो, जो यूनिवर्स के किसी कोने में एक छोटे से स्पेसशिप के अंदर जीवन मृत्यु की साइकिल को चलाने की जिम्मेदारी निभा रहे हैं। अगर आपको इसमें ग्लैमर चाहिए तो तुरंत इस फिल्म से दूरी बना लीजिए। सबसे कमाल की बात है कि फिल्म में डेथ और मौत जैसे कॉन्सेप्ट को एकदम साधारण शब्दों में उतारने की कोशिश की गई है, जिसमें बिल्कुल भी रोना गाना या फिर दर्द वगैरह नहीं, बल्कि चेहरे पे हंसी लाने वाले मजाकिया इंसिडेंट्स को घुसाया गया है। बात करूं एक्टिंग की तो देखो, कुछ एक्टर्स ऐसे होते हैं जिनको कहानी में देखकर आप उनकी असली पहचान भूलने पे मजबूर हो जाते हो और फिल्म के कैरेक्टर को ही उनकी असलियत मान बैठते हो। बस वही कारनामा Vikrant Massey और Shweta Tripathi की जोड़ी ने इस बार स्क्रीन पे आपके सामने दोहराने की कोशिश की है। दोनों के बीच में चलने वाली छोटी मोटी नोकझोंक हो या फिर जिंदगी की कीमत सिखाने वाले समुंदर की गहराइयों से गहरे प्यार वाले किस्से, हर एक चीज सीधा आपके दिल पे जाकर ठोकर मारती है, लेकिन इससे दर्द नहीं, आपको खुशी मिलती है। तो यार कम शब्दों में बोलूं तो cargo एक नए जमाने की फिल्म है जिसमें आपको टेक्नोलॉजी और इंसान की फीलिंग्स का अद्भुत मिक्सचर देखने को मिलने वाला है। अगर आप कुछ नया देखना चाहते हैं जिसमें मजा भी आए और कुछ सीखने को भी मिले तो इस फिल्म को गलती से भी मिस मत करना। मेरी तरफ से cargo को पांच में से चार स्टार्स, एक स्टार फिल्म की असली हीरो इसकी क्लेवर राइटिंग के लिए, एक स्टार साईफाई के पीछे छुपे हुए लाजवाब और यूनिक कॉन्सेप्ट के लिए, एक स्टार Shweta Tripathi और Vikrant Massey की पावर हाउस परफॉर्मेंस के लिए और एक स्टार साइंस की छोटी छोटी डिटेल्स को बारीकी से स्क्रीन पे उतारने के लिए। बात करूं नेगेटिव्स की तो एक स्टार कटेगा सेकंड हाफ में थोड़े धीमे स्क्रीन प्ले के लिए, जिसमें रोमांस और हार्ट ब्रेक का तड़का लगाने के चक्कर में कहानी मेन कॉन्सेप्ट से थोड़ा भटक जाती है। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.